आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप standard chartered bank की mobile banking घर बैठे कैसे रजिस्टर करेंगे। इसके लिए ना तो आपको branch विजिट करना पड़ेगा और ना ही आपको डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड का जरूरत पड़ेगा। लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि एक multinational bank standard chartered bank में ऑनलाइन एक जीरो बैलेंस का सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। अगर वो वीडियो आपको देखना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। Standard chartered bank की mobile banking में आपको काफ़ी सारी सर्विसेज मिलती हैं, जैसे आप अपना F D account, R D account open करवा सकते हैं, आप अपने अकाउंट का स्टेटमेंट निकालवा सकते हैं, आप अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड को मैनेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप mobile banking इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने अकाउंट को काफ़ी हद तक मैनेज कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक, मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि विदाउट branch जाए, without debit card, credit card आप standard chartered bank की mobile banking कैसे एक्टिवेट करेंगे और कैसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे। गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। Standard chartered bank की mobile banking का इस्तेमाल करने के लिए आपको प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से S C mobile India ये मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लेना है, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद इसे आप ओपन करेंगे। जैसे आप ओपन करेंगे तो आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, परमिशन को आपको अलाउ करना है। Then आपके सामने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाएगा इसकी बैंकिंग सर्विसेज को। तो यहाँ पर आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे और उसके बाद यहाँ गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। नीचे देख सकते हैं बैलेंस, ट्रांजैक्शन और क्यू आर पेमेंट यहाँ से आप कर सकते हैं। और भी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलती हैं, जैसे ऑनलाइन बिल पेमेंट वगैरह कर सकते हैं। व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप डिजी स्मार्ट क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप mobile banking में लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालना है। यूज़र नेम पासवर्ड अगर आप नए हैं तब आपको यहाँ पर न्यू टू mobile banking पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको registration करना पड़ेगा। और registration करने के लिए ध्यान रखना है कि आपके पास temporary user I D password या फिर आपके पास A T M debit card होना ज़रूरी है। अगर आपके पास temporary user I D password है तब आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर आप एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप अपनी temporary user I D password डालेंगे। अब यहाँ पर temporary user I D password आपको कैसे मिलता है? Temporary user I D password आप कस्टमर केयर नंबर पर कॉल करके भी पा सकते हैं। और इसकी इंटरनेट बैंकिंग में कैसे आपको registration करना है temporary user I D password के थ्रू, इस पर मैं एक अलग सी वीडियो बना चुका हूं। उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं कैसे net banking में registration करेंगे और कैसे लॉगिन करेंगे। User I D customer care number पर कॉल करेंगे तो वहां से आपको यूज़र आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। और अगर आप branch विजिट कर सकते हैं तो branch से भी आप temporary user I D password ले सकते हैं। या फिर अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तब यहाँ पर डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर नीचे आएंगे, टर्म एंड कंडीशन मिलेगी, या इस पर टिक करेंगे, एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी डेबिट कार्ड की डिटेल डालनी है, मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है और उसके बाद यहाँ पर आपका registration सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर मेरा registration हो चुका है, जैसे मैं net banking में registration कर चुका हूँ। तो यहाँ पर हम यूज़र आईडी डालेंगे। यूज़र आईडी आपको अपना लॉगिन आईडी सेट करना होता है। आप अपना लॉगिन आईडी, अपना मोबाइल नंबर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डालता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना होता है। उसके बाद यहाँ पर आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे then आपके नंबर पर ओ टी पी सेंड किया जाएगा। उस ओ टी पी को आपको यहाँ पर डालना होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे नंबर पर ओ टी पी आ चुका है। उस ओ टी पी को हम यहाँ पर डालेंगे वन नाइन नाइन टू, इस नंबर पर ओ टी पी। उसके बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। आप सबमिट करेंगे तो इनबॉक्स आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। यहाँ पर नीचे साइड आपको टर्म एंड कंडीशन मिल जाएगी, इस पर आप टिक मार्क करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट करेंगे तो आपके नंबर पर अगेन ओ टी पी सेंड किया जाता है। उस ओ टी पी को यहाँ पर डालना है और यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर आप standard chartered bank की mobile banking में लॉगिन हो जाएंगे। सबसे ऊपर देख सकते हैं कि आपके अकाउंट पर कितना बैलेंस है, यहाँ पर शो हो जाएगा। और यहाँ पर आप अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। हमारे अकाउंट पर कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है तो इसलिए ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री नहीं आ रही है। यहाँ बैक आएंगे, थ्री लाइन मिलेगा, जस्ट इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से हो ऑफर चेक कर सकते हैं। होम पेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप होम पेज पर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखेंगे आपको भीम यू पी आई का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप यू पी आई में registration कर सकते हैं। यू पी आई में registration तभी आप कर सकते हैं जब आपका मोबाइल नंबर इसी डिवाइस में लगा होना चाहिए। दूसरी बात, I am pin आप तभी सेट कर पाएंगे जब आपके पास डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड की डिटेल रहेगी। उसके बाद नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। किसी को पेमेंट करना है तो पेमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टिंग का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से इन्वेस्टमेंट वगैरह कर सकते हैं। आप अपनी प्रोफाइल को अपडेट कर सकते हैं। थ्री सिक्सटी आपको रिवॉर्ड मिलेगा, यहाँ से रिवॉर्ड में लॉगिन करके यहाँ पर अपना रिवॉर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी यहाँ पर चीज़ें मिलती हैं। पासवर्ड चेंज करने का, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं आपको ट्रांसफ़र करना दिखा देता हूँ। ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका अकाउंट कौन सा है, बिटवीन ऑन अकाउंट है। खुद के अकाउंट पर ट्रांसफ़र करना है तो इस पर क्लिक करेंगे। वन टाइम ट्रांसफ़र करना है तो इस पर क्लिक करेंगे। Transfer to पेई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आप अपने पेई को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पेई को पहले ऐड करना होता है, beneficiary add a new payee पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको पेई का मोड ऑफ पेमेंट सेलेक्ट करना होता है। Standard chartered bank में अकाउंट है या फिर N E F T, I M P S, R T G S करना चाहते हैं, M M I D use करना चाहते हैं कि वीज़ा मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं यहाँ से चूज करेंगे। जैसे मैं इंटर बैंक है तो इस पर क्लिक करूंगा। पेई का नाम डालेंगे, अकाउंट नंबर या फिर क्रेडिट कार्ड नंबर डालेंगे। Account number, credit card number confirm करेंगे। यहाँ पर आपको पेई का अकाउंट सेलेक्ट करना है कि कौन सा अकाउंट है, लोन अकाउंट है, करंट अकाउंट है, कैश अकाउंट है या फिर सेविंग अकाउंट है। यहाँ पर आपको branch सेलेक्ट करना है। बैंक सर्च कर सकते हैं या फिर I F S C code डाल के भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा, ओ टी पी डाल के सबमिट कर देंगे तो चौबीस घंटे में आपका पेई एक्टिवेट हो जाएगा।
और जो भी आप पे ऐड करेंगे उसको आप पेमेंट करना चाहते हैं तो चौबीस घंटे के बाद आप पेमेंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप standard chartered bank के mobile banking में registration करके लॉगिन कर सकते हैं और इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने net banking में registration कर लिया है तो वही यूजर आईडी पासवर्ड आप यहां पर डाल के लॉगिन कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहां भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर। फिर पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।